नमस्कार BaBa Rashtriya News में आपका स्वागत है। अब चलते हैं खबरों की ओर। चिरकुंडा बराकर पुल को 1925 में केडब्ल्यू कारखाना ने निर्माण किया था। बीते कई साल पहले इंजीनियरों ने इस पुल को कमजोर और क्षतिग्रस्त घोषित कर पुल के दोनों साइड में बीच में दीवार दे दिया था। बराकर के व्यापारियों और चिरकुंडा के समाज सेवियों के द्वारा मौजूदा सरकार से मिन्नतें करने के बाद दीवार हटाकर पाँच फीट का बैरियर लगा दिया गया, जिससे सिर्फ आदमी और साइकिल और मोटरसाइकिल का आना जाना शुरू हुआ। इसके बाद समाज सेवियों के आग्रह पर ऑटो जाने लायक बैरियर लगाया गया। आज मौजूदा हालत में विशेष व्यापारियों और विशेष लोगों के द्वारा इस पुल का बैरियर को ही हटा दिया गया। आज मौजूदा हालत में बराकर पुल का बैरियर हटा दिया गया। इससे बराकर पुल पर भारी वाहनों का आना जाना शुरू हो गया। इस अवस्था में क्षतिग्रस्त बराकर पुल का कभी भी अप्रिय घटना घटने से इनकार नहीं किया जा सकता। इसका जिम्मेवार जिम्मेदार आखिर कौन होगा? इस पर झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्र कार्यकारिणी सदस्य श्री अशोक मंडल ने कहे।
हम सभी जानते हैं लगातार इस पर बहुत सारा आंदोलन भी हुआ था, तब ये ब्रिज सैंक्शन होने, सैंक्शन हुआ है। और जहाँ तक बात है, ये आज के दिन में बराकर और चिरकुंडा के बीच में जो ब्रिज है, ये बहुत कमज़ोर है। और कमज़ोर होने के कारण इसमें खाली छोटा गाड़ी को ही पार करने का सरकार के द्वारा आदेश था। लेकिन सवाल क्या है, आज के दिन में तीन महीना हो गया है, दुर्गा पूजा के बाद से ही हम लोग देख रहे हैं जी, ये पुल के ऊपर में जो बैरियर लगा हुआ था खाली छोटा गाड़ी जाने का, तो उसके लिए बैरियर लगा गया था। लेकिन बैरियर टूटने के कारण आज के दिन में बड़े-बड़े गाड़ी के अलावा रात में भी ट्रक व्रक जो भी है गाड़ी पास हो रहा है। तो हमारा कहने का मतलब ये है, अगर ये कमज़ोर ब्रिज के ऊपर में हैवी गाड़ी चलना शुरू कर जाए तो निश्चित रूप से पुल किसी न किसी समय टूट सकता है। और जहाँ तक बात है, इसको देखने का काम पीएचडी का विभाग के लोग, पी पीडब्ल्यूडी के विभाग के लोग करते हैं और उसके साथ साथ थाना के जो प्रशासनिक पदाधिकारी उसको भी देखना काम है। तो मेरा आग्रह है, चाहे थाना प्रभारी से हो, चाहे पीएचडी पीडब्ल्यूडी के विभाग के पदाधिकारी हो, इनको अविलंब इसका जो बैरियर लगा हुआ था उसको कंप्लीट करने का काम करें, नहीं तो फिर आगे वाला समय में अगर हेवी गाड़ी चलेगा तो पुल किसी भी समय क्षतिग्रस्त हो सकता है। साथी, धन्यवाद।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।